अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की Love Tarot Reading. चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में आपकी लियोज काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज रह रही हैं। और देखिए ये इमेच्योर एनर्जीज सब लियोज के लिए डिफर करेंगी, लेकिन कहीं एक इमेच्योर जिद रहती हुई दिख रही है या फिर इमेच्योर तरीके से आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होते हुए दिख रहे हैं। यानी कि जो भी चीज़ को आप बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक समझ के चीज़ों को डील कर रहे हैं वो एक्चुअली में उतना प्रैक्टिकल उतना रियलिस्टिक नहीं है। और देखिए इसके लिए सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कहीं ऑब्सेशन एंड ग्रीड का कार्ड कहता है थोड़ा सा या फिर काफ़ी लियोज आप अपने Partner को लेकर, इस Relationship को लेकर ऑब्सेसिव होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि हमें अपने Partner का अटेंशन और चाहिए, हमें उनका लव और चाहिए, हमें उनकी प्रेजेंस और चाहिए। तो कहीं इस तरीके की एक ग्रीड यानी कि और चाहने वाली एनर्जीज मन ही मन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है शायद आपको वो एक लव केयर अटेंशन उस तरीके से जैसे आप चाह रहे हैं नहीं मिल रहा है, या फिर कोई भी और रीज़न हो सकता है, एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए एक रीज़न मैंने आपको बताया अनफेयर एनर्जीज महसूस करने का, लेकिन ये जनरल रीडिंग है तो सब लियोज के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा।
कुछ लियोस के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि आप अपने Partner के लिए इस Relationship के लिए उतना फेयर नहीं रहे, आपकी तरफ से किसी भी तरीके से कि, किसी भी लेवल पे इनजस्टिस रहा। अब देखिए इनजस्टिस बहुत बड़ा और बहुत गंदे वाले की मैं बात नहीं कर रही हूँ। कभी-कभी होता है ना कि Partner को हमने उतनी अटेंशन नहीं दी या फिर हमने अच्छे से उनसे बात नहीं करी या फिर उनको हमारी ज़रूरत थी और उस टाइम हम अवेलेबल नहीं थे, तो किसी भी तरीके का एक इनजस्टिस या तो आप अपनी तरफ से महसूस कर रहे हैं या फिर कुछ लियोस के लिए हो सकता है Partner की तरफ से ऐसी एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं, यानी कि वो आपके लिए अवेलेबल नहीं थे, उन्होंने आपको उतनी अटेंशन नहीं दी या फिर उन्होंने आपको उतना टाइम नहीं दिया या फिर कहीं वो चीज़ों को लेकर ट्रांसपेरेंट नहीं थे। तो कहीं देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड एक मैनिपुलेशन की बात करता है, अनफेयर एनर्जीज की बात करता है, इनजस्टिस की बात करता है। क्योंकि ये मंथली रीडिंग है तो बहुत छोटी-मोटी चीज़ों को लेकर इस तरीके की एक एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। फिर से रिपीट करूंगी, कुछ लियोस को अपनी तरफ से Partner के लिए महसूस हो, हो सकता है और कुछ लियोस को Partner की तरफ से आपके लिए महसूस हो सकता है। जो भी हो, डीपर लेवल के लिए लव योरसेल्फ का कार्ड कहता है या तो पीछे आपने अपने आप को बहुत इग्नोर किया, बहुत अवॉइड किया और कहीं मिड मई में या फिर मई मंथ में आपको ऐसे लग रहा है बस बहुत हो गया, अब खुद को प्रायोरिटाइज करना है, खुद को अटेंशन देनी है, या फिर you know otherwise ही आप खुद को प्रायोरिटाइज करना चाह रहे हैं, खुद को थोड़ा सा प्रेफरेंस देना चाह रहे हैं। एंड एंड मे के लिए game of love and eight of cups के कार्ड्स कहते हैं आपको ऐसे लग सकता है कि Relationship में या फिर अदरवाइज भी पर्सनल लाइफ में ग्रोथ प्रोग्रेस लाने के लिए किसी चीज़ को आपको छोड़कर आगे बढ़ना पड़ेगा। और शायद इसीलिए देखिए यहाँ पे एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है अगेन किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये छोड़कर आगे बढ़ना भी सब लियोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली कोई आदत हो सकती है, कोई बिहेवियर हो सकता है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं, और कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप टेम्परेरीली थोड़े टाइम के लिए ट्रैवल कर रहे हैं, और कुछ के लिए या फिर मैं कहूँगी इक्का दुक्का के लिए ये Relationship हो सकता है जिसको किसी लेवल पे छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं या इसी से रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव ले रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी डीप डाउन इसका रीज़न यही रहता हुआ दिख रहा है कि आपको ऐसा लग सकता है कि जब तक आप जो चीज़ आपको होल्ड बैक कर रही है, जो चीज़ को आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, क्लिंग कर रहे हैं, उसको छोड़कर आगे नहीं बढ़ेंगे तब तक ये ग्रोथ प्रोग्रेस इस Relationship में या फिर अदरवाइज आपकी लाइफ में नहीं आएगा। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है कॉम्प्लीमेंट्री सॉलिडिटी, और ये कार्ड कहता है कि मन ही मन आपके Partner आपके साथ यूनियन चाह रहे हैं, आपका साथ चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं, टुगेदरनेस चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं।
और हो सकता है कि वो इतना अपना लव, फीलिंग्स, इमोशंस आपको नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, या कहीं मई स्टार्टिंग में इमोशंस उनकी तरफ से मिसिंग रह सकती हैं, ऐसा आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए इन दोनों कार्ड्स को मैं कंबाइन करूं तो डीपर लेवल के लिए ज़रूर वो एक लव केयर महसूस कर रहे हैं, लेकिन उतना आपको जाहिर नहीं कर रहे हैं। और अगर कर भी रहे हैं तो साथ ही साथ फिर से कहूँगी काफ़ी प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन मिड मई में उनकी एनर्जीज़ में एक शिफ्ट आता हुआ दिख रहा है, एक बदलाव आता हुआ दिख रहा है। किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं, अपना लव, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं। और अगर you know किसी भी चीज़ के इंतज़ार करने की ज़रूरत है या फिर नहीं भी है तो वो कहीं इंतज़ार करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये सभी लियोस के Partner के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपकी तरफ से इतना एक्शन इनिशिएटिव नहीं है और वो कहीं मन ही मन आपका इंतज़ार कर रहे हैं, बहुत इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं। और आपके लिए हम देखें तो कहीं मिड मई में आप उतना एक्शन इनिशिएटिव नहीं भी लेते हुए दिख रहे, क्योंकि आप कहीं लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं या फिर एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में है, या फिर आपको बहुत कुछ चीज़ें हर्ट कर रही हैं, कुछ चीज़ें बुरी लग रही हैं। और कहीं आपके Partner के लिए फिर से मैं कहूँगी मिड मई के लिए देखें काफ़ी इमोशनल होते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। और अगर आपको स्पेस चाहिए, आपको टाइम चाहिए तो वो भी देने के लिए रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। और अगर आप कोई एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं तो वो आपका वेट कर रहे हैं। तो देखिए हर सिनेरियो में आपका वेट, आपका इंतज़ार करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड मे के लिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहता है जो भी इशू मसला आप दोनों के बीच में हुआ है, जिसकी भी गलती रही हो, वो कहीं चीज़ों को ठीक करके जो भी पॉजिटिव है, जो भी अच्छा है, उस पर फोकस करना चाह रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि अगर उनकी तरफ से गलती हुई है तो उस चीज़ का अफसोस उनको है, वो रिग्रेट कर रहे हैं। और अगर आपकी तरफ से गलती हुई है तो उनको ऐसा लग रहा है कि भाई आप इस चीज़ को रियलाइज़ करें और अपोलोजाइज़ करें और Relationship में वापस आएँ। और फिर से अगर उनकी तरफ से हुआ है तो वो भी माफ़ी मांगने के लिए रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। अवेयरनेस का कार्ड अगेन you know इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि उनको इस चीज़ का एहसास है कि कुछ इश्यूज चल रहे हैं, कुछ मसले चल रहे हैं और इनको सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है, इनको रिजॉल्व करने की ज़रूरत है, कहीं you know चीज़ों को आपस में डिस्कस करके बेटर करने की ज़रूरत है। तो जो भी चीज़ें फिर से मैं कहूँगी ख़राब हैं, इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको वो सॉर्ट आउट करना चाह रहे हैं, रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, उनको कहीं वो सॉल्व करना चाह रहे हैं।
और अब देखते हैं कि मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे page of cups and engagement के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, जो भी आप दोनों महसूस कर रहे हों, कहीं आप दोनों के बीच में एक कनेक्ट रहता हुआ दिख रहा है, बातचीत में स्टार्टिंग में रहती हुई दिख रही है। एंगेजमेंट के कार्ड को लिटरली देखें तो कुछ के लिए हो सकता है शादी से रिलेटेड बातचीत कर रहे हैं या फिर लॉन्ग टर्म कमिटमेंट से रिलेटेड आप दोनों के बीच में डिस्कशंस हो रहा है या फिर उस डायरेक्शन में आप दोनों जाना चाह रहे हैं, ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं या एंगेजमेंट चाह रहे हैं या हो रही है या इसी से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और एक दूसरे से बातचीत करते हुए दिख रहे हैं, लव अपना एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं, मैसेजेस पे या फिर फ़ोन कॉल पे ज़्यादा बातचीत होती हुई दिख रही है। एंड देखिए मिड मई के लिए द फूल रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक इमेच्योर एनर्जीज आप दोनों में से किसी एक की तरफ से रह सकती है। और मैं कार्ड्स देखूं तो लियोज आपकी तरफ से ये इमेच्योर एनर्जीज ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। देखिए आपके Partner के लिए दो किंग्स के कार्ड हैं। किंग्स कहीं मैच्योरिटी, मैच्योरिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपके Partner कार्ड्स के हिसाब से बिल्कुल भी you know immature नहीं रह रहे हैं। इनफैक्ट उनकी तरफ से काफ़ी एक मैच्योर एनर्जीज हैं आपके लिए। यहाँ पर पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड इमेच्योर एनर्जीज की बात करता है। और लियोज अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए सब कुछ ठीक ठाक होने के बाद भी चीज़ें ठीक नहीं होंगी जब तक मैच्योरिटी के साथ हम उनको नहीं डील करेंगे। तो फिर से मैं कहूँगी आप दोनों में से कोई एक काफ़ी केयरलेस हो रहे हैं, काफ़ी लापरवाह हो रहे हैं और बहुत एक अनकैलकुलेटेड रिस्क भी ले रहे हैं। डीपर लेवल के लिए मिस मिस्टिकल यूनियन का कार्ड कहता है शायद आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है कि आप दोनों का यूनियन पॉसिबल नहीं है, या फिर वो एक अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वो एक कंपैटिबिलिटी नहीं है। और फ्यूचर तो अगेन मैं कहूँगी आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं कि पॉसिबल ही नहीं है। और यहाँ पे एंगेजमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है फ्यूचर चाहते हैं एक दूसरे के साथ। तो मिड मई में कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं। और फिर से कहूँगी मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करके इन इश्यूज, इन मसलों को सॉल्व किया जा सकता है, हल किया, इनको सॉल्व किया जा सकता है। एंड देखिए जो भी हो कहीं एंड मे के लिए long term commitment and judgement के कार्ड्स कहते हैं आप दोनों ही कहीं लॉन्ग टर्म कमिटमेंट चाहते हैं, एक दूसरे का साथ हमेशा के लिए चाहते हैं, एंगेजमेंट चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, लिव इन चाहते हैं। और इसी से ही रिलेटेड जजमेंट का कार्ड कहता है बहुत क्रिटिकली चीज़ों को एनालाइज करते हुए दिख रहे हैं। जो चीज़ें ठीक नहीं हैं उनको एंड करके जो चीज़ें अच्छी हैं उन पे फोकस करके नई बिगनिंग इस Relationship में करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, डिसीजंस ले रहे हैं, लेकिन इन द प्रोसेस अगर लियोज आप या आपके Partner ज़्यादा क्रिटिकल, ज़्यादा जजमेंटल होते हुए होएं तो उस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। अदरवाइज़ देखिए, थोड़ा सा भी समझदारी से अगर चीज़ों को डील किया तो एंड मे में इश्यूज़ रिजॉल्व हो सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो सकती हैं, चीज़ें आप दोनों के बीच में बेटर हो सकती हैं। लेकिन अगर मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील किया या फिर ओवर क्रिटिकल जजमेंटल हो गए या ओवर चीज़ों को पकड़ कर बैठे तो फिर चीज़ें सॉल्व होते होते ख़राब हो जाएंगी या फिर मैं कहूँगी सॉल्व नहीं होंगी। तो ये था लियोज़ आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।